अट्ठाईस करोड़ की राशि 1600 बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट होगी। इसमें क्या है, जो बच्चा अच्छा परफॉर्म करेगा उनको कैश रिवॉर्ड मिलेगा। इसके अलावा free education, free lodging, free fooding, वो सारी व्यवस्था बच्चों को मिलेगी। और जो बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे उसके बाद इन बच्चों को हम लोग IIT और medical जो भी उनका चॉइस का है स्ट्रीम, उसके हिसाब से उनको ट्रेनिंग भी करेंगे। तो जो फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए तो ये सुनहरा मौका है कि वो 210 बच्चे पूरे बिहार और झारखंड से सेलेक्ट हो रहे हैं। अगर बच्चे में मेधा है तो वो इस एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म करके फ्री में रहना, खाना, पढ़ना सब उसका हो जाएगा। तो उनके लिए भी एक मौका है कि अगर उस एग्ज़ाम में सफल हो जाते हैं तो अभी से वो आत्मनिर्भर हो जाएंगे। आप सोचिए बच्चा सिक्स में पढ़ रहा है और वो अभी से आत्मनिर्भर है, आगे की पढ़ाई, रहना, खाना सब वो माता पिता से इंडिपेंडेंट हो गया एक तरह से।
नमस्कार, आप सच तक देखना शुरू कर दिए हुए हैं। इस वक्त हम mentors Eduserv क्लास में हैं और हमारे साथ डायरेक्टर आनंद जायसवाल सर हैं। सर, एक बहुत ही बड़ा ऑफर आप छात्रों के लिए लेकर के आए हैं, जस्ट लाइक एक बम्पर धमाका बोला जा सकता है। 28 करोड़ का scholarship दे रहे हैं, कहां से ऐसा सोच बना लिए, पहले वो बताइए।
ये हम लोग mentors eduserv talent reward exam करा रहे हैं जो बिहार और झारखंड में मेनली फोकस्ड होगा। ऐसे दूसरे स्टेट के बच्चे भी इसमें अपीयर होते हैं। और ये बिहार और झारखंड का सबसे बड़ा टैलेंट reward exam है दो मायने में। एक तो ये है कि इसमें सबसे ज़्यादा बच्चे बैठते हैं, सिर्फ बिहार झारखंड से पचास हज़ार ज़्यादा बच्चे बैठते हैं इसमें, तो कंपटीशन का लेवल काफ़ी अच्छा है। दूसरा, इसमें रिवॉर्ड भी हम लोग 28 करोड़ का दे रहे हैं और ये एक दो बच्चों को नहीं, 1600 बच्चों को रिवॉर्ड मिलेगा। तो ये 28 करोड़ की राशि 1600 बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट होगी। इसमें क्या है, जो बच्चा अच्छा परफॉर्म करेगा उनको कैश रिवॉर्ड मिलेगा। इसके अलावा free education, free lodging, free fooding, वो सारी व्यवस्था बच्चों को मिलेगी। और जो बच्चे इसमें सेलेक्ट होंगे उसके बाद इन बच्चों को हम लोग IIT और medical जो भी उनका चॉइस का है स्ट्रीम, उसके हिसाब से उनको ट्रेनिंग भी करेंगे।
आ, कितने बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं?
देखिए, इसमें बच्चे पार्टिसिपेट कितने करेंगे ऐसा कोई नंबर नहीं है, लेकिन पिछले दो तीन साल से हम लोग देख रहे हैं पचास हज़ार ज़्यादा बच्चे इसमें अपीयर होते हैं और हम लोग सेलेक्ट सोलह सौ बच्चों को करते हैं इसमें। इसमें दो सौ दस बच्चे ऐसे जिनका कि फ्री एजुकेशन, फ्री रहना, फ्री खाना सब कुछ होता है उनका।
आ, प्रोसेस क्या है, जो लोग चाहें अगर इसमें अपना नामांकन कर, मतलब पंजीयन करवाना, वो क्या प्रोसेस, ऑनलाइन ऑफलाइन क्या क्या होगा?
बिल्कुल, प्रोसेस इसमें यह है कि बच्चे ऑफलाइन कर सकते हैं। मेंटर्स का सेंटर पटना में तीन जगह है, बोरिंग रोड, कंकड़बाग बाजार समिति, भागलपुर में हमारा सेंटर है और बोकारो में सेंटर है। तो यहाँ बच्चे जाके इसमें ऑफलाइन रजिस्टर कर सकते हैं। बहुत सारे बुक स्टोर भी हैं जिसका लिस्ट हमारे वेबसाइट पे डल जाएगा, तो उसमें आपको पता है किस बुक स्टोर पे आपको फॉर्म मिल जाएगा। लेकिन आजकल ज़्यादातर बच्चे या पेरेंट ऑनलाइन प्रेफर करते हैं, तो online registration mentors edu dot com पे जाएंगे बच्चे, वहाँ पे metre करके लिंक बना हुआ है mentors EduServe talent reward exam, उस लिंक पे जाके बच्चे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि अगर बच्चा रजिस्ट्रेशन 15 सितंबर तक करता है तो फ्री ऑफ कॉस्ट उसका रजिस्ट्रेशन होगा। 15 सितंबर से 15 अक्टूबर तक के बीच हमने हंड्रेड रुपीज़ का फ़ी रखा है और 15 अक्टूबर के बाद फिर ये फ़ी बढ़ के दो सौ रुपये हो जाएगी। तो हम लोग भी चाहते हैं कि बच्चे जल्दी जल्दी इसमें रजिस्टर करें ताकि उनका सीट पक्का हो जाए और उनका एग्ज़ाम का सेंटर वगैरह डिसाइड कर लें वो जल्दी से।
मेंटर्स एक एजुकेशन हब है पूरे बिहार झारखंड में और एक बहुत बड़ा एजुकेशनल हब है, तो कहाँ से ये चीज़ माइंड में आया कि बच्चों को फ्री में भी आ, कुछ किया जाए, उनके लिए किया जाए, कहाँ से?
देखिए, दो तरह के बच्चे होते हैं। एक बच्चे ऐसे हैं या उनके पेरेंट्स ऐसे हैं जो कि फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते। तो जो फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए तो ये सुनहरा मौका है कि वो 210 बच्चे पूरे बिहार और झारखंड से सेलेक्ट हो रहे हैं। अगर बच्चे में मेधा है तो वो इस एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म करके फ्री में रहना, खाना, पढ़ना सब उसका हो जाएगा। तो एक तो ये आइडिया था कि जो बच्चे निर्धन हैं, जिनके माता पिता फ़ी अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए प्रोग्राम था हमारा TALENT REWARD EXAM। दूसरा, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके माता पिता जो हैं वो सक्षम हैं फ़ी देने में, अच्छे फैमिली से हैं, फाइनेंशियली फाइनेंशियल बैकग्राउंड उनका अच्छा है, तो उनके लिए भी एक मौका है कि अगर उस एग्जाम में सफल हो जाते हैं तो अभी से वो आत्मनिर्भर हो जाएंगे। आप सोचिए बच्चा सिक्स में पढ़ रहा है और वो अभी से आत्मनिर्भर है, आगे की पढ़ाई, रहना, खाना सब वो माता पिता से इंडिपेंडेंट हो गया एक तरह से। तो ये भी बच्चों को बड़ा कॉन्फिडेंस देता है कि नहीं, मेरे माता पिता जो सक्षम तो हैं लेकिन मैं उनसे पैसा नहीं ले रहा हूँ। तो ये दोनों बच्चों के लिए एग्जाम एक सुनहरा अवसर है मेरे हिसाब से।
किस किस वर्ग कक्ष के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते
इसमें class fifth, six, seventh, eighth, ninth, tenth और एलेवेंथ के बच्चे अपीयर हो सकते हैं। तो फिफ्थ से लेके एलेवेंथ तक के बच्चे इसमें अपीयर होंगे और उनको जो पूछा जाएगा क्वेश्चन वो उनके स्कूल के सिलेबस से पूछा जाएगा। तो ऐसा भी नहीं हम कुछ हट के पूछ रहे हैं उनसे, और सारे सब्जेक्ट नहीं पूछे जा रहे हैं, साइंस, मैथ्स और मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चंस होंगे। और सिलेबस भी जो होगा, जो स्कूल में कवर होगा उतना ही सिलेबस होगा। ऐसा नहीं पूरे साल का सिलेबस हम लोग दे रहे हैं, क्योंकि एग्जाम नवंबर में हो रहा है तो हम लोग सिलेबस को उतना ही दे रहे हैं जितना कि स्कूल में उस टाइम तक कवर हो जाएगा। बच्चों को अगर सिलेबस जानना हो, बच्चों को अगर सैम्पल टेस्ट देखना हो कि कैसा पेपर आएगा, तो उसके लिए हमारे वेबसाइट पे सैम्पल टेस्ट अवेलेबल है, सिलेबस अवेलेबल है। मैं बच्चों को एडवाइस करूंगा कि अभी 20 नवंबर को एग्जाम है, हमने जानबूझ के पहले अनाउंसमेंट किया ताकि बच्चों को प्रिपरेशन टाइम मिल जाए। तो अभी तीन महीने का टाइम है, ज़्यादा चैप्टर्स भी नहीं होंगे, हर सब्जेक्ट में तीन चार चैप्टर्स होंगे। अगर वो बच्चे अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा ये एक मौका है कि वो अपने दम पे आगे की पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं।
हैं? एग्ज़ाम का क्या होगा, ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, इसके भी तो कुछ टर्म्स होंगे।
देखिए, चूंकि हमें बच्चों को scholarship देना है, scholarship आप तभी दे पाएंगे जब एग्जाम एक ट्रांसपेरेंट और ईमानदार तरीके से कराया जाए। तो ऑनलाइन में बड़ा मुश्किल होता है बच्चों की एक्टिविटी को मॉनिटर करना, तो हमने ये रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया तो ऑनलाइन होगी, लेकिन जो एग्ज़ाम होगा वो प्योर ऑफलाइन होगा। और इसके लिए पूरे बिहार झारखंड में बहुत सारे सेंटर बनाए हुए हैं। बिहार में अड़तीसों डिस्ट्रिक्ट में सेंटर होगा हमारा और झारखंड के तेईस डिस्ट्रिक्ट में सेंटर होगा। तो बच्चों को ऐसा भी नहीं कि पटना आके एग्जाम देना है, आपके डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम होगा, आप तैयारी में लग जाइए बीस नवंबर के लिए और आप एग्जाम में सफल होते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा पर।
अच्छा, ये 28 करोड़ का एक मोटा रकम जो scholarship के तौर पर आप देने जा रहे हैं, कहाँ कहाँ ये 28 करोड़ किस किस हिसाब से खर्च होगा इस छात्रों के?
देखिए, जैसे एक तो होता है जब बच्चे की परफॉर्मेंस होती है, उसके लिए हम लोग कैश रिवॉर्ड देते हैं और कैश रिवॉर्ड मेंटर्स में एडमिशन के पहले उनको मिल जाता है। तो एक तो कैश रिवॉर्ड है, इसके अलावा जो बच्चों की फ़ीस है, मान लीजिए बच्चा कोई एलेवेंथ में आता है हमारे पास, दो साल का कोर्स करता है तो डेढ़ लाख रुपए की फ़ी उसकी होती है, तो वो फ़ी आपका माफ़ हो गया। तो ऐसे हमने बहुत सारे बच्चे लिए। फिर स्कूल का जो उसका हॉस्टल का फ़ी है वो माफ़ हो जाएगा, फिर उसे खाने पीने का माफ़ हो जाएगा। इवन जो बच्चे पटने के दूर से आते हैं, मान लीजिए दानापुर से बोरिंग रोड आना चाहता है, तो फ्री ट्रांसपोर्ट भी उनको मिलता है। तो इन सब राशियों को आप जोड़ेंगे तो 28 करोड़ के आसपास हो जाता है, जो 1600 बच्चों को scholarship दी जाएगी।
बहुत सारे छात्र भी आपको सुन रहे हैं, उन्हें लास्ट में क्या कहेंगे 20 नवंबर के लिए?
जी। मैं बच्चों को ये बोलना चाहूँगा कि आप में मेधा है और बिहार के बच्चे टैलेंटेड भी होते हैं, तो आप अगर ठीक से अपना तैयारी करते हैं तो आप ज़रूर इस तरह के एग्ज़ाम में सफल होंगे और इससे आपको एक भविष्य के लिए एक डायरेक्शन मिल जाएगा कि आपको आगे जाके क्या बनना है, इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है। इस एग्ज़ाम से अपने टैलेंट को भी आ, सोच सकते हैं कि आप किस लायक हैं, क्या आप इंजीनियर बनना चाहिए आपको, क्या आपको डॉक्टर बनना चाहिए, तो वो भी इस एग्ज़ाम से आपको पता चल जाएगा।
और आगे तो मेंटर्स उनके साथ है ही।
बिल्कुल, ऐसा नहीं कि एग्ज़ाम लेके हम बच्चों को छोड़ देंगे, एग्ज़ाम लेके आपका चयन किया जाएगा और फिर आप अगर क्लास एलेवेंथ में ज्वाइन करते हैं दो साल पढ़ाया जाएगा, नाइन्थ में ज्वाइन करते हैं चार साल पढ़ाया जाएगा। तो पूरी एक प्रक्रिया होगी आपको ट्रेन करने का। और बिहार और झारखंड के टॉप रैंक चूंकि मेंटर्स से भी ही आते हैं, आप रिसेंट ईयर में देखेंगे तो सारे टॉपर्स मेंटर्स के ही होते हैं, तो आपको भी एक टॉपर्स बनने का मौका यहाँ पे मिलेगा बच्चों को।
तो चलिए अब ये मौका गवाइए नहीं, बहुत जल्द आइए। डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट मिल ही जाएंगी, वहाँ जाइए और आप भी विजिट करके रजिस्ट्रेशन कर ही लीजिए, क्योंकि समय बहुत कम है, क्योंकि कुछ दिन के बाद आपको फिर रजिस्ट्रेशन फ़ी भी देनी पड़ सकती है। और ये 28 करोड़ जैसे एक बड़े रकम से मेंटर्स जो है वो scholarship के रूप में आप लोगों को दे रहा है, तो ये मौका गवाइए नहीं। फिलहाल आप सर को लेकर के, mentors Eduserv को लेकर के क्या कुछ कहेंगे कमेंट करके हमें जरूर बताइए। जय हिंद।